हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है economics से। तो आज हम सब पढ़ेंगे G77 के बारे में, यानी ग्रुप ऑफ 77 कंट्रीज, 77 विकासशील देशों का ये समूह है। तो चलिए आज हम सब देखेंगे G77 के बारे में। इससे पहले अगर ग्रुप की बात करें तो हम सब जी ट्वेंटी देख चुके हैं। आप अगर नहीं देखें तो वीडियो बना हुआ है, economics के प्लेलिस्ट में जाएंगे, आपको वहाँ पे सारा संगठन का एक एक करके वीडियो बन, बना हुआ है, आपको मिल जाएगा। आप एक एक करके मात्र पाँच से सात मिनट खर्च करके हर एक वीडियो देख लें, आपको पूरा मालूम चल जाएगा और आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं छूटेंगे, ठीक है। तो G twenty, G fifteen, G seven ये सारे बने हुए हैं। आज हम सब G77 देखेंगे और जितना भी अपेक का बना हुआ है, आसियान का बना हुआ है, सार्क का बना हुआ है, ये सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आईएमएफ का क्या रोल है, तो ये सब आप देख सकते हैं जाकर हमारे economics वाले प्लेलिस्ट में, ठीक है। फिलहाल चलिए शुरुआत करते हैं G77 के बारे में। वीडियो अच्छी लगेगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और लाइक कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए G77 क्या है, तो यह तीसरी दुनिया या विकासशील देशों का सबसे बड़ा संगठन है, ठीक है। यह संयुक्त राष्ट्र संघ के अंतर्गत इन देशों के पारस्परिक हितों के मुद्दों पर कार्य करता है, ठीक है। ये जो डेवलपिंग कंट्री है, देखिए कंट्री तीन प्रकार की होती है। एक हुआ विकसित, जैसे अमेरिका, जापान, फ्रांस, ये सब विकसित कंट्री है, ठीक है। विकासशील की अगर बात करें तो हमारा इंडोनेशिया है, हमारा प्यारा भारत है, चाइना है काफ़ी हद तक, ठीक है, ये सब विकासशील हुआ। और अगर आप अविकसित देशों की बात करें जहाँ पे विकास बहुत कम है, तो अफ्रीका के लगभग लगभग मुझे लगता है कि sixty to seventy percent country वो अविकसित है। फॉर एग्जांपल सोमालिया अविकसित है, दक्षिणी सूडान, सूडान, ये सारे अविकसित कंट्री हैं, ठीक है। तो हम सब जो G77 में कंट्री देखते हैं, ये विकासशील देशों का समूह है, यानी डेवलपिंग कंट्री है जो विकास के क्रम में आगे बढ़ रहा है। इसकी स्थापना G77 यानी 77 विकासशील देशों द्वारा वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम सब। चलिए तीसरा पॉइंट है, वर्तमान में G77 में एक सौ चौंतीस देश हो गए हैं। चौथा उद्देश्य विकासशील देशों में सामूहिक आर्थिक हितों की प्राप्ति करना तथा उन्हें प्रोत्साहन करना है। मुख्य रूप से ये जो बना हुआ है G77 country, इसमें विकासशील देशों को आर्थिक सहायता प्रदान की कर दी जाती है और उन्हें प्रोत्साहित की जाती है कि आप विकास के क्रम में आगे बढ़ें, ठीक है। पांचवा है G77 के संयुक्त घोषणा पत्र को वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ के संयुक्त राष्ट्र व्यापार एवं विकास सम्मेलन, हाँ अंकटाड जिसको बोलते हैं, कि जिनेवा सत्र में अपनाया गया था। आ, तो इसे भी आप याद रखेंगे कि उन्नीस सौ चौंसठ में G77 को अपनाया गया था और अभी वर्तमान में कितने कंट्री हैं, एक सौ चौंतीस, ठीक है। एक, एक दो पॉइंट और देख लेते हैं इसके बारे में, ज़्यादा इसमें कुछ था नहीं, चलिए देख लेते हैं।
G77 का मुख्यालय जो है वो यू यूएन है, यानी यूनाइटेड नेशन में है, ठीक है। तो यही थे आपके कुछ पॉइंट G77 के बारे में। छोटा सा ही वीडियो था, इसमें कुछ ज़्यादा था नहीं बताने को, ठीक है। तो ओवरऑल एक आप समझ गए होंगे G77 क्या होता है। तो इसमें जितना भी बताना चाहिए था उतना मैं बता दिया, ठीक है। ये कोई उतना बड़ा संगठन है नहीं, यूनाइटेड नेशन द्वारा इसको चलाया जाता है, सिंपल सा बात ये समझ लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छे संगठन के साथ। आ, ये जी से रिलेटेड जो था ये आखिरी संगठन था जिसको मैं सोचा कि बता ही देता हूँ। ऐसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये वाला, पर आप जान लिए तो बेहतर ही हो गया। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और एक लाइक कर लेंगे, ठीक है। चलिए तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.